नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेन बेस्ट में। दोस्तों, पिछले छः महीनों से लॉकडाउन की वजह से घर में रह रह कर लोग बोर हो चुके हैं और अब जब ट्रेन और फ्लाइट चालू हो चुकी है तो आप में से बहुत से लोग घूमने जाने की सोच रहे होंगे। क्योंकि अभी सर्दियों का मौसम आने वाला है और सर्दियों में लोगों का सबसे फेवरेट टूरिस्ट डेस्टिनेशन होता है सी बीचेज, क्योंकि गर्मियों में तो सी बीचेज पे नहीं जा सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको हमारे भारत के टेन बेस्ट सी बीचेस के बारे में बताऊंगी। हमारे देश के लगभग दस राज्य समुद्र के किनारों पे बसे हैं। साथ ही हमारे देश में अंडमान और Lakshdweep जैसे आइलैंड भी हैं। तो आज हम आपको अलग-अलग राज्यों के बेस्ट बीचेस के बारे में बताएंगे। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। Number one, Rushikonda beach, AndhraPradesh. AndhraPradesh के Vishakhapatnam यानी वाइजैग में है Rushikonda beach. इस बीच को ज्वेल ऑफ ईस्ट कोस्ट कहा जाता है। ये बीच ऋषिकोंडा पहाड़ियों के ओट में बसा हुआ एक बहुत ही सुंदर बीच है। यह हाल ही में इस बीच को इंटरनेशनल ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट भी मिला है। ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट उन बीचेस को दिया जाता है जो बीचेस क्लीननेस, वाटर क्वालिटी और एम्यूनिटीज़ के मामले में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को अचीव कर पाते हैं। भारत में अब तक कुल ऐसे आठ बीच हैं, उनमें से ऋषिकोंडा एक है। इस बीच की देखभाल APTDC के द्वारा की जाती है और बीच के किनारे पहाड़ियों पर APTDC का Haritha Beach Resort भी है, जो ये स्टे के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इस बीच पर सभी प्रकार के वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ अवेलेबल है और यहाँ पे एक्सपर्ट सुपरविजन में स्विमिंग की ट्रेनिंग भी दी जाती है। अगर आप यहाँ जाने का प्लान कर रहे हैं तो चलिए आपको बताते हैं आप यहाँ कैसे जा सकते हैं। वाइजैग रेलवे स्टेशन यहाँ से 16 किलोमीटर और Vishakhapatnam Airport 24 किलोमीटर की दूरी पे है। Number two, Gokarna beach, Karnataka. Karnataka का Gokarna टाउन अपने बीचेज के लिए गोवा के बाद देश का नया बीच डेस्टिनेशन बनता जा रहा है। Gokarna में लगभग सिक्स बीचेज हैं, जिनमें से Gokarna main beach, Om beach, Kudle beach, half moon beach और बेलकन बीच पॉपुलर है। om beach का नाम ओम के शेप के कारण रखा गया है, क्योंकि इसे एरियल व्यू में देखने पर ये बिल्कुल ओम की तरह नजर आता है। और इसी तरह कुछ कहानी हाफ मून बीच की भी है। Gokarna में रुकने के लिए आपको बहुत सारे बजट फ्रेंडली होटल्स मिल जाएंगे और आप चाहे तो बीच कैंपिंग में रुकने का एक्सपीरियंस भी ले सकते हैं। इस बीच पर आपको सभी प्रकार के वाटर स्पोर्ट्स मिल जाएंगे, जिसमें स्कूबा डाइविंग और स्नॉर्कलिंग भी शामिल है। om beach पर वाटर बोट से आप डॉल्फिन स्पॉटिंग करने भी जा सकते हैं। अगर आप ट्रैकिंग करना पसंद करते हैं तो पहाड़ी जंगलों के रास्ते हाफ मून बीच ट्रैकिंग का आनंद ले सकते हैं।
इस बीच के पास ही महाबलेश्वर मंदिर है जो कि बहुत ही पॉपुलर है। Gokarna जाने के लिए नियरेस्ट एयरपोर्ट गोवा एयरपोर्ट है जो कि लगभग 150 किलोमीटर दूर है। Nearest railway station Ankola railway station है जो लगभग 22 किलोमीटर है। Number three, Puri beach, Orissa. Bharat के चार धामों में से एक जगन्नाथ मंदिर से 1.5 किलोमीटर की दूरी पे है Puri Beach. ये उड़ीसा का सबसे पॉपुलर बीच है। इस बीच को गोल्डन बीच भी कहा जाता है और ये भी international blue flag certified beach है। ये बीच लगभग सेवन किलोमीटर लंबा है और भगवान जगन्नाथ रथ यात्रा के समय ये बीच पूरी तरह से टूरिस्ट से भरा रहता है। इस बीच पर सभी प्रकार के वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज होती है और साथ ही यहाँ पर कैमल राइड भी बहुत पॉपुलर है। यहाँ पर इंटरनेशनल बीच फेस्टिवल के समय आपको ढेरों सैंड आर्ट्स देखने को मिलेंगे। चार धाम जगन्नाथ मंदिर के कारण यहाँ पे होटल्स की भरमार है और आपको बहुत ही आसानी से बजट फ्रेंडली होटल मिल जाएंगे। साथ ही ढेरों रेस्टोरेंट भी हैं। इसके अलावा शाम को बीच के किनारे छोटे-छोटे सी फूड काउंटर्स भी अच्छे ऑप्शन हैं। आप पुरी के लोकल मार्केट से टेक्सटाइल और हैंडीक्राफ्ट की शॉपिंग भी कर सकते हैं जो कि बहुत ज़्यादा यूनिक होते हैं। इस बीच पर जाने के लिए nearest railway station Puri railway station है जो कि बस टू किलोमीटर की दूरी पर है। उड़ीसा का भुवनेश्वर एयरपोर्ट यहाँ से 60 किलोमीटर की दूरी पर है। Number four, Shivrajpur beach, Gujarat. Gujarat के द्वारका में स्थित Shivrajpur beach blue flag beach है और ये हाल ही में टूरिस्ट स्पॉट के लिए डेवलप किया गया है। इस बीच का इको फ्रेंडली एनवायरनमेंट इसकी स्पेशलिटी है। इस बीच पर e toilet, changing room, shower facility, kids play area जैसी सभी सुविधाएं उपलब्ध है। बीच पर इलेक्ट्रिसिटी के लिए एक छोटा सा सोलार पार्क है। वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज भी इस बीच पर काफ़ी अच्छी है। साथ ही आप डॉल्फिन स्पॉट के लिए भी जा सकते हैं। ये बीच एक पेड बीच है, यानी आपको बीच पर एंट्री के लिए टिकट खरीदना होता है। इस बीच पर नाइट स्टे के लिए टेंट कैंपिंग काफ़ी पॉपुलर है। अगर आप कैंपिंग का एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, जिसमें आपको डिनर और ब्रेकफास्ट भी अवेलेबल होता है। इस बुकिंग के लिए आपको Dwarkesh beach resort and water sports को कांटेक्ट करना होगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इस बीच से चार धाम द्वारकाधीश मंदिर सिर्फ 10 किलोमीटर की दूरी पर है। इस बीच पे जाने के लिए सबसे करीबी railway station Dwarka railway station है, जो कि 14 किलोमीटर दूर है। अहमदाबाद एयरपोर्ट 460 किलोमीटर की दूरी पर है, जबकि जामनगर डोमेस्टिक एयरपोर्ट 140 किलोमीटर की दूरी पर है। Number five arambol beach Goa. अब चलते हैं दोस्तों बीचेज के हेवन यानी गोवा में, और यहाँ के ढेरों बीचेज में से हमारी लिस्ट में हमने सिलेक्ट किया है arambol बीच को, जो कि है नॉर्थ गोवा में। गोवा के पॉपुलर बीचेस की तुलना में arambol beach less crowded beach है, लेकिन फिर भी यहाँ आपको गोवा की सारी अम्यूनिटीज मिलेगी। इस बीच पर सभी वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज अवेलेबल है और यहाँ पर स्टे के लिए बीच पर ही ढेरों बजट फ्रेंडली होटल्स भी हैं। इन होटल्स में हर प्रकार के इंटर कॉन्टिनेंटल फूड एंजॉय कर सकते हैं। इन होटल्स में डिनर के लिए फ्रेश सी फूड डिशेज बहुत ही पॉपुलर है। इस बीच के बाहर का लोकल मार्केट शॉपिंग के लिए बहुत ही बढ़िया है। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने सुना होगा गोवा के सीक्रेट बीचेस के बारे में, तो arambol के पास भी एक ऐसा ही सीक्रेट बीच है जिसको स्वीट लेक कहते हैं, क्योंकि इस बीच के पास ही पहाड़ियों में एक फ्रेश वाटर लेक भी है। arambol बीच से नॉर्थ में लगभग 20 से 25 मिनट चलकर आप इस बीच पे पहुंच सकते हैं। ये एक बहुत ही छोटा सा सीक्रेट बीच है और यहाँ पर आपको ज़्यादातर विदेशी टूरिस्ट ही नज़र आएंगे। आप चाहे तो इस बीच के पास ही पहाड़ियों पे ट्रैकिंग भी कर सकते हैं। इस हिल पर पैराग्लाइडिंग भी होती है, आप उसे भी ट्राई कर सकते हैं। चलिए अब आपको arambol बीच जाने का रास्ता बताते हैं। इस बीच पर जाने के लिए nearest railway station Pernem station है, जो कि 17 किलोमीटर दूर है, पर इस स्टेशन पर बहुत ही कम ट्रेन्स रुकती है। Nearest major railway station Thivim है, जो कि लगभग 30 किलोमीटर दूर है। नियरेस्ट एयरपोर्ट गोवा एयरपोर्ट है, जो लगभग 60 किलोमीटर की दूरी पर है। Number six ganpatipule beach Maharashtra. Maharashtra के रत्नागिरी जिले में ganpatipule एक देव स्थान है। यहाँ पे भगवान गणपति का एक बहुत ही फेमस मंदिर है। इस मंदिर की भगवान गणेश की मूर्ति लगभग 400 साल पुरानी है। ये मंदिर बीच पर ही स्थित है और इसी वजह से इस बीच का नाम ganpatipule बीच है। ये बीच बहुत ही लंबा बीच है। इस बीच पर सभी प्रकार के वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी होते हैं। वैसे तो इस बीच के आसपास बहुत सारे स्टे ऑप्शन अवेलेबल हैं, लेकिन महाराष्ट्र टूरिज्म का APTDC रिसोर्ट एक बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। ये रिसोर्ट बीच के पास हिल पर है। इसमें अलग-अलग टाइप के कॉटेज हैं। ये कॉटेजेस हिल के अलग-अलग छोर पे बने हैं और सभी प्रकार के कॉटेजेस बहुत ही अच्छे हैं। इन कॉटेजेस की बालकनी से ganpatipule बीच का नज़ारा अप्रतिम दिखता है। ganpatipule बीच पर आपको ढेरों बीच साइड फूड स्टॉल्स मिल जाएंगे।
और इसके अलावा आप चाहे तो APTDC रिसोर्ट के भीतर तरंग रेस्टोरेंट में भी जा सकते हैं। इस रेस्टोरेंट की सुरमई फ्राई थाली लाजवाब होती है। ganpatipule बीच से लगभग सिर्फ 1.5 किलोमीटर की दूरी पे प्राचीन कोकण म्यूजियम और मैजिक गार्डन है। आप वहां पर भी विजिट कर सकते हैं। मैजिक गार्डन बच्चों के लिए काफ़ी एंटरटेनिंग जगह है। एक इम्पॉर्टेंट बात बता दूं फ्रेंड्स, इस बीच के पास एटीएम की थोड़ी प्रॉब्लम है और यहाँ के लोकल शॉप से डिजिटल पेमेंट्स की भी लिमिटेड सुविधा है, इसलिए यहाँ जाते वक्त अपने पास कैश जरूर रखें। ganpatipule जाने के लिए nearest railway station Ratnagiri junction है, जो कि 30 किलोमीटर दूर और नियरेस्ट एयरपोर्ट गोवा एयरपोर्ट है, जो लगभग 280 किलोमीटर पर है। नंबर सेवन, समुद्रा बीच, केरला। ये बीच केरल के तिरुवनंतपुरम में है और ये फेमस कोवलम बीच से वॉकेबल डिस्टेंस पर है। कोवलम बीच की तुलना में समुद्रा बीच पर बहुत ही कम भीड़ होती है और आलीशान होटल से घिरे होने के कारण ये बीच बिल्कुल एक प्राइवेट बीच की तरह नजर आता है। इन होटल्स में से एक उदय समुद्रा लीजर होटल्स को 2010 में एशियाज बेस्ट बीच होटल्स का अवार्ड भी मिल चुका है। इसके अलावा केरला टूरिज्म का KTDC रिसोर्ट भी स्टे के लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। इस बीच पर वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज नहीं है, उसके लिए आप कोवलम बीच पर जा सकते हैं जो कि काफ़ी नज़दीक है। नियर बाय अट्रैक्शन में अशोका बीच और कोवलम लाइट हाउस का भी टूर कर सकते हैं। वैसे तो बीच के आसपास छोटे रेस्टोरेंट्स अवेलेबल हैं, पर अगर आप इंटर कॉन्टिनेंटल फूड ट्राई करना चाहते हैं तो उदय समुद्रा होटल अच्छा ऑप्शन है। समुद्रा बीच से सबसे करीबी रेलवे स्टेशन तिरुवनंतपुरम है, जो कि लगभग 11 किलोमीटर है और नियरेस्ट एयरपोर्ट त्रिवेंद्रम एयरपोर्ट है, जो लगभग 13 किलोमीटर दूर है। नंबर 8, dhanushkodi beach, तमिलनाडु। चलिए दोस्तों, अब आपको ले चलते हैं देश के सबसे दक्षिणी राज्य तमिलनाडु में और यहाँ पर चार धाम रामेश्वरम मंदिर से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर है dhanushkodi beach. ये सिर्फ एक बीच नहीं है बल्कि है एक महासंगम। हाँ, दो समुद्रों का महासंगम, एक तरफ हिंद महासागर और दूसरी तरफ बंगाल की खाड़ी, और इन दोनों के संगम पर है dhanushkodi beach. और ये वही जगह है जहाँ पे ramsetu है, इसलिए इस जगह का धार्मिक महत्व भी बहुत बढ़ जाता है। यहाँ पर पहुंचकर आप ramsetu को बिल्कुल अपने सामने देख सकते हैं। इस जगह को लास्ट लैंड ऑफ इंडिया भी कहा जाता है और यहाँ से श्रीलंका सिर्फ 18 किलोमीटर की दूरी पर है। dhanushkodi beach अपने आप में बिल्कुल यूनिक है दोस्तों, क्योंकि ये बीच तीन ओर से समुद्र से घिरा है, यानी यहाँ खड़े होकर आपको अपने हर तरफ पानी ही पानी नजर आता है। अपने इसी यूनिकनेस और ramsetu के धार्मिक महत्व के कारण यहाँ पे हर साल लाखों लोग आते हैं।
इस जगह के बारे में एक स्पेशल बात बता दूं दोस्तों, 1964 में एक बहुत ही खतरनाक साइक्लोन की वजह से यहाँ सब कुछ बर्बाद हो गया था और तब से सरकार ने इस जगह को इनहैबिटेबल डिक्लेयर कर दिया है और इसलिए dhanushkodi को घोस्ट टाउन भी कहा जाता है। इस बीच पर शाम को छः बजे के बाद जाना मना है, इसलिए इस बीच के आसपास कोई होटल्स नहीं है और स्टे के लिए आपको रामेश्वरम ही सबसे सूटेबल प्लेस है। खाने पीने के लिए आपको रामेश्वरम से dhanushkodi के रास्ते बहुत सारे छोटे छोटे लोकल फूड स्टॉल मिल जाएंगे जो कि बहुत ही बढ़िया सी फूड सर्व करते हैं। इस बीच पर जाने के लिए nearest railway station Rameswaram station है जो लगभग 11 किलोमीटर की दूरी पर है, जबकि मदुराई एयरपोर्ट रामेश्वरम से लगभग 190 किलोमीटर की दूरी पर है। Number nine, Radhanagar beach, Andaman and Nicobar islands. सारे राज्यों के बेस्ट बीचेस के बाद चलते हैं दोस्तों हमारे देश के ब्यूटीफुल आइलैंड्स की ओर, और इनमें सबसे पहले आता है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स। बंगाल की खाड़ी में चेन्नई और Vishakhapatnam सी पोर्ट से लगभग 1200 किलोमीटर दूर है ये आइलैंड्स। अंडमान और निकोबार आइलैंड्स पर ढेरों छोटे बड़े आइलैंड्स हैं और इन्हीं में से एक है havelock आइलैंड्स। और havelock आइलैंड्स पर है एशिया के सबसे सुंदर सेवन बीचेस में से एक radhanagar बीच। इस बीच को 2004 में टाइम्स मैगजीन द्वारा एशिया के सबसे Beautiful बीच का अवार्ड मिल चुका है। ये beach international blue flag certified भी है। ये बीच पहाड़ों और जंगलों से घिरा हुआ है और यहाँ का पानी बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है। इस बीच का पानी बहुत ही शांत है। यहाँ पर स्विमिंग करने का अपना अलग ही मजा है। इस बीच पर वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज अवेलेबल नहीं है। बीच के पास बहुत ही अच्छे रिसोर्ट है और साथ ही बहुत ही अच्छे फूड ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। इस बीच पर चेंजिंग रूम फैसिलिटी भी अवेलेबल है। radhanagar बीच से आप एलिफेंट बीच और नीलकूप भी देखने जा सकते हैं। चलिए अब आपको radhanagar बीच जाने के लिए क्या मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो बताते हैं। अंडमान आइलैंड जाने के लिए आप चेन्नई से टू आवर्स फ्लाइट्स या 72 आवर्स क्रूज शिप का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। अंडमान की कैपिटल सिटी पोर्ट ब्लेयर में एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर सर्विस या पोर्ट ब्लेयर जेटी से क्रूज शिप्स के जरिए आप havelock आइलैंड पहुंचते हैं। havelock जेटी से radhanagar बीच बाई कार लगभग आधे घंटे की दूरी पर है। दोस्तों, आप जब भी अंडमान ट्रिप प्लान करें, havelock आइलैंड पे एक दिन का स्टे जरूर करें। Number ten, Kavaratti beach, Lakshadweep. Andaman islands की तरह ही हमारे देश के पास है एक और ब्यूटीफुल आइलैंड्स Lakshdweep. Lakshdweep एक संस्कृत शब्द है और इसका मतलब होता है लाखों द्वीप। और जब आप यहाँ के आइलैंड्स और लगून्स को देखेंगे तो आपको ये लाखों द्वीप बिल्कुल सच प्रतीत होगा।
Lakshdweep 36 आइलैंड्स का ग्रुप है और कवरत्ती Lakshdweep का कैपिटल आइलैंड है। कवरत्ती बीच बहुत ही Beautiful है और यहाँ पर सभी प्रकार के वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ अवेलेबल है। यहाँ पे स्टे के लिए पैराडाइज हट रिसोर्ट ही ओनली ऑप्शन है। इस बीच पर एक लाइट हाउस भी है, जिसके ऊपर से आप कवरत्ती आइलैंड्स के Beautiful नेचर को देख सकते हैं। बीच के पास ही मरीन एक्वेरियम और dolphin dive centre major attraction है। यहाँ पर अंडर वाटर ग्लास बोर्ड से आप सी क्रीचर्स भी देख सकते हैं। चलिए आपको बताते हैं आप यहाँ कैसे जा सकते हैं। Lakshdweep जाने के लिए पहले आपको केरल में कोचीन आना होगा। कोचीन से फ्लाइट्स और क्रूज शिप्स के जरिए आप Lakshdweep जा सकते हैं। Lakshdweep में एक बहुत ही सुंदर और छोटा सा एयरपोर्ट है, अगाती एयरपोर्ट। अगाती एयरपोर्ट से कवरत्ती लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर है और क्रूज शिप और हेलीकॉप्टर के ऑप्शन अवेलेबल है। कोचीन से Lakshdweep के लिए क्रूज शिप टूर पैकेजेस भी अवेलेबल है। इनमें से आप एम बी कवरत्ती का थ्री डेज पैकेज चूज कर सकते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात दोस्तों, भले ही आप भारतीय हो लेकिन Lakshdweep जाने के लिए आपको परमिट लेना पड़ता है और ये परमिट आपको मिलता है स्पोर्ट्स से, जिसका ऑफिस कोचिन में है। हमने इसकी सारी जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आप इन बीचेस में से किसी भी बीच पर गए हो तो कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय दोस्तों।